आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ पत्ता गोभी की बहुत ही टेस्टी और अलग सी रेसिपी इस रेसिपी को आपने पहले कभी ट्राइ नहीं किया होगा तो इसे आज जरूर बनाएं इसे बनाने के लिए आपको एक पत्ता गोभी चाहिए वो भी छोटे साइ बेच्वोटे एक लोटें आपने के लिए में पाँ एक पत्ता गणने के लिए जेकyas में ज्किन एक समय है इसे इस तरीके से कट करना है क्योंकि हमें इसे एकदम बारी चॉप करना है आप चॉप करने के लिए आप या तो नाइव से इसे एकदम बारी चॉप करने या फिर आपके पास चॉपर हो तो आप उससे भी यूज कर सकते हैं क्योंकि उससे ना बहुत या असानी से चॉप हो कर दो कर दो कर दो कर दो. प्रोप्राइब आपार प्रोप्राइब तो सेम इसी तरीके से जितना भी पत्ता गोबी है सब को मैंने चॉप करके रख लिया है अब ये दिखिए ये एकदम बारीक है और आपको भी इस तरीके से बारीक ही चॉप करना है अब इसको साइड में रख देंगे और कड़ाही रख देंगे गैस पर जिससे कड़ाही जो है वह हमारी गरम हो जाए जैसे ही हलकी सी कड़ाही गरम हो उसमें 3-4 चमच घी डाल देंगे और घी जब गरम हो जाय तो इसमें हमें पत्ता गोबी को डालकर भून लेना है भूनना है एकदम low flame पे क्योंकि पत्ता गुभी का हमें color बिल्कुल change नहीं करना है अगर इसका color change हो जाएगा तो फिर अच्छे से बनेगी नहीं वो recipe तो इसे low flame पे लगातार चलाते हुए भून लें तो यह देखे 5-6 minute मैंने इसे भूना है और इसका color हलका सा चेंज हो गया है भूनना क्यों है जिससे जो पत्ता गुभी की smell होती है न वो निकल जाए बस इसलिए हमें इसे भूनना है और इसका कच्छापन भी हलका सा खतम हो जाए तो यह मैंने इसे भून लिया है अब इसमें हम आड़ करेंगे milk तो milk मैंने आपे आधा लीटर से एक लीटर का दूद यूज किया है इसमें दूद यूज करेंगे gas का flame एकदम लो करके जिससे दूद ऊपर आपके न पढ़े अगर कडाई करम है तो ऊपर पड़ सकता है और इससे आप जल सकते हैं कडाही एकदम गैस का फ्लेम लो करके कडाही में दूद को डालना है थोड़ा थोड़ा करके दूद इसमें एड़ करेंगे बस इस तरीके से डाल कर इसे हमें बॉयल कर लेना है और जब यह बॉयल होने लगेगा तो इसमें आड़ करेंगे ड्राइफ रूट्स और सौदन उसार चीनी तो पहले इसे हमें बॉयल करना है और इसे दूद जो है इसमें उसकी कॉंटिटी भी कम करनी है तो यह बॉयल होने लगा है इसमें थोड़े से एक से दो इलाइची के जाने डाल देंगे ड्राइफ रूट अड़ करेंगे आपके पास जो भी ड्राइफ रूट अवैलिवल हो आप वो सारे यूज कर सकते हैं जरूरी नहीं है कि यह कुछ खास ड्राइफ रूट से उन्हीं को आपको यूज करना है अब इसमें चीनी अपने सौद के अनुसार करेंगे और बस इसे हमें अब बॉइल करना है तब तक जब तक कि इसका एक अच्छा सा टेक्शर नहों जाए अब इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे बॉइल कर लेना है पांसे साथ मिनट के लिए और उसके बाद इसकी काफे काफे रिद्यू सो जाएगी तो यह देखेए इसकी काफे तो थेंगे ज्गा इकम को कि बट्रयू से हमें इसे क्यान करते के काफी नहीं करते हैं अब यह दिखिए यह काफी इसका जो टेक्शर है वो काफी चेंज हो चुका है और अच्छा भी लग रहा है तो बस अब हम ग्यास का फ्लेम बंद कर देंगे क्योंकि खीर हमारी बंद करके बल्कुल तयार है इसे थोड़ी दर ठंडा कर लेंगे और ठंडा करने के बाद इसे जरूर बताएं और अगर आपने यह रेसिपी ट्राइ नहीं की है तो इस रेसिपी को आप जरूर ट्राइ करें क्योंकि यह बहुत ही टेस्टी रेसिपी है और इसे एक बार जरूर ट्राइ करना बनता है